नासा के एक शोधकर्ता रिक ब्रिक्स ने 1985 में एक रिसर्च पेपर लिखा था जिसका टाइटल था knowledge representation in Sanskrit and artificial intelligence. दरअसल इस शोध पत्र में उन्होंने ये दावा किया था कि संस्कृत को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रोग्रामिंग के लिए एक सबसे बेहतर भाषा के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। उन्होंने ये कहा था कि संस्कृत एक नियमबद्ध, सूत्रबद्ध और तार्किक व्याकरण रखती है और इस प्रकार की भाषा का कंप्यूटर के एल्गोरिदम में सबसे उपयुक्त तरीके से प्रयोग हो सकता है। आज एक बार फिर से संस्कृत का कंप्यूटर लैंग्वेज के रूप में प्रयोग हो, ये जो है चर्चा में है। इसका कारण ये है कि cambridge university के अंदर एक छात्र ने पणिनी के ढाई हजार साल पुराने एक फॉर्मूला को डिकोड कर दिया है। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि क्यों cambridge university के शोधकर्ताओं के द्वारा ये कहा जा रहा है कि इससे संस्कृत का एक कंप्यूटर लैंग्वेज के रूप में यूज़ होने का रास्ता साफ हो जाता है और आसान हो जाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं Prachi super coaching IAS by testbook में आप लोगों का बेहद स्वागत करती हूँ। आइए एक बहुत जो है गर्व से भरी हुई और एक बहुत इंटरेस्टिंग न्यूज़ पर चर्चा करते हैं। यहाँ पर आप देखिए, आज ही जो द हिंदू का न्यूज़पेपर आया था उसके अंदर ये आर्टिकल दिया हुआ था कि करीब ढाई सौ जो है करीब जो है ढाई हज़ार साल पुरानी जो एक पजल है वो एक Indian Student के द्वारा सॉल्व कर दी गई है। फिर यहाँ पे बताया गया है कि एक जो बेसिकली आप कह सकते हैं ग्रामेटिकल पजल थी, एक पहेली थी विश्व की सबसे बड़ी, जो पिछले ढाई हज़ार सालों से जो है संस्कृत के स्कॉलर्स को हरा रही थी, फाइनली एक पीएचडी के भारतीय स्टूडेंट के द्वारा जो है सॉल्व कर दी गई है। और इसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि एक Indian Student ने एक्चुअली संस्कृत को ये बना दिया है कि जो संस्कृत एक लैंग्वेज मशीन है वो अब दरअसल काम कर पाएगी। तो ये जो लैंग्वेज मशीन है संस्कृत की, ये एक बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, इसको हम यहाँ पर थोड़ा सा समझने का जो है प्रयास करेंगे। पहले और न्यूज़ के बारे में थोड़ा डिटेल में जानते हैं। देखिए, ग्रामेटिकल प्रॉब्लम थी जो दरअसल आप मानकर चलिए कि एक पीएचडी स्टूडेंट है यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज के, उनके द्वारा सॉल्व कर दी गई है फिफ्थ सेंचुरी, जो बिफोर कॉमन एरा जैसे हम बोल देते हैं, बेसिकली तब का ये पूरा का पूरा आप कह सकते हैं काम था। ऋषि जो राजपोपट है उन्होंने डिकोड कर दिया है इस रूल को, और ये रूल हमें किसने सिखाया था? The father of linguistic, Ashtadhyayi के रचयिता, जिन्होंने दुनिया में पहली बार भाषा को सूत्रबद्ध करने का इतना महत्वपूर्ण प्रयास किया था। उनकी जो लैंग्वेज मशीन है उसको पूरी हिस्ट्री के अंदर सबसे बड़ी एक इंटेलेक्चुअल आप कह सकते हो खोज माना जाता है। इसके बारे में भी जानेंगे। यहाँ पर देखिए कि जो पनिनी है उन्होंने एक्चुअली अष्टाध्यायी के अंदर एक जो है लैंग्वेज मशीन बताई थी जिसके अंदर 4000 फॉर्मूला उन्होंने दिए हुए थे। वो 4000 रूल्स थे, हर एक रूल जो है 3 से 4 शब्दों से मिलकर बना हुआ था और वो रूल आपको बेसिकली पूरी भाषा, पूरी आप जो है वाक्य ग्रामेटिकली सही कैसे बना सकते हैं ये आपको सिखाता है। और अगर वही रूल्स आप कंप्यूटर के अंदर मशीन लैंग्वेज की तरह यूज़ करेंगे तो एक नेचुरल प्रोसेसिंग ऑफ लैंग्वेज जो होती है, इंसान और जो मशीनों के बीच में एक भाषा का जो संबंध बनता है, वो यहाँ पर बेहद आसान हो जाएगा। ये जो उन्होंने खोज की है ये दरअसल उनकी थीसिस के रूप में निकल कर अब सामने आई है। उनकी थीसिस का टाइटल है in Panini we trust discovering the algorithm for rule conflict resolution in the Ashtadhyayi. और डिटेल से देखेंगे, यहाँ पे प्रॉपर आर्टिकल आया हुआ था जिसमें संस्कृत भाषा के ओरिजिन को लेकर और अभी जो ये बेसिकली खोज हुई है या आप कहेंगे जो डिकोड हुआ है इसको लेकर क्या संभावना है, इस पर जो है बात कही गई थी। यहाँ पर देखिए बेसिकली क्या था कि पणिनी ने हमें एक आप कह सकते हैं एक मशीन दे दी थी, उसको भी आप ये मान के चलिए कि लैंग्वेज मशीन, भाषा की एक मशीन थी, कॉन्सेप्चुअल मशीन इसको हम कहेंगे। इस मशीन के अंदर क्या था, किसी भी संस्कृत के वर्ड को डिराइव किया जा सकता था और उसके मिलियंस जो है ग्रामेटिकली करेक्ट वर्ड्स बनाए जा सकते थे। ऐसा कैसे होता था, ये एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए मान लीजिए इंग्लिश में एक वर्ड है डिफाइन, अगर इसके अंदर एक एफिक्स भी जोड़ दूँ एशन, तो डेफिनेशन एक वर्ड यहाँ पे बन जाता है। तो डिफाइन के अंदर आपने एक जो है अफिक्स जोड़ा और ये डेफिनेशन बन गया। इसी तरह पणिनी ने हमें बताया बेस वर्ड लेकर आप उसके बेस में कुछ ऐड ऑन करेंगे सफिक्स वगैरह, तो नए नए वर्ड्स जो हैं बनते चले जाएंगे। अब जब दो वर्ड्स को आप जोड़ रहे हैं तो उनका प्रोनाउंसिएशन कैसे होगा, ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि डिफाइन और एशन को डेफिनेशन बोलते हैं, ये हमने सीखा, लेकिन इसको डिफाइन एशन अगर बोलने लगते तो ये गलत हो जाता। सेम इसी तरीके से संस्कृत के अंदर पणिनी ने बताया आप सिर्फ एक शब्द लीजिए और फिर उसके ग्रामेटिकली करेक्ट, व्याकरणिक रूप से सही, व्याकरणिक रूप से सही, सही जो है आप करीब लाखों शब्द बना सकते हैं और उसके लिए पूरा प्रॉपर उन्होंने एक सिस्टम दिया। यहाँ पे कई बार क्या होता था, एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ रूल आ जाता था, यानी कि कई बार ऐसा होता था जैसे पणिनी ने एक सिस्टम बताया कि आप एक एक वर्ड उसमें जोड़ते जाएंगे, चरणबद्ध तरीके से एक एक रूल अप्लाई होता जाएगा और फिर स्टेप बाय स्टेप आपको नए नए वर्ड्स मिलते जाएंगे। यहाँ पर प्रॉब्लम क्या हुई, जब एक ही स्टेप में एक से ज़्यादा रूल लगने लग गए, मान लीजिए स्टेप नंबर 1 पे एक रूल लगा, स्टेप नंबर 2 पे दो रूल लगा, स्टेप नंबर 3 पे जब आए तो मोर देन वन रूल लग रहा था।
अब ये कैसे पता चले कि कौन से रूल को दूसरे नियम के ऊपर प्रायोरिटी दी जाए, और ये जो क्रैक करना था ये उनकी एक पजल में था। उस पजल को या तो हम सॉल्व नहीं कर पाए थे या फिर जो सॉल्व हुई थी तो वो गलत था। अब इसी पजल को सही सॉल्व कर दिया है भारतीय मूल के इस छात्र ने, और इसीलिए अब हम जो वो कई सारे व्याकरणिक रूप से सही शब्द बना सकते हैं बेस में अलग-अलग वर्ड जोड़ के, वो हम जो है अच्छे से कर पाएंगे। और वो बेसिकली हमें बता देता है कि अगर रूल का कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है तो कौन से रूल को प्रायोरिटी देनी है। थोड़ा सा आपको कॉम्प्लेक्स लगा होगा, लेकिन जब डिटेल में चीज़ों को देखेंगे एग्जाम्पल के साथ तो आपको समझ में आ जाएगा। इसलिए देखिए उनकी थीसिस का नाम क्या है, discovering the algorithm for rule conflict resolution in the Ashtadhyayi. दरअसल यहाँ पे इनका ये कहना है कि हम लोगों ने एक्चुअली पनिनी को जो है थोड़ा सा अंडरस्टिमेट कर लिया। हमने क्या किया, उनके फॉर्मूलेस के अंदर अपना जो है अलग से चीज़ें लगानी शुरू कर दी, जबकि वो मोर देन परफेक्ट चीज़ हमें देकर चले गए थे। और मतलब ह्यूमन हिस्ट्री में one of the most intellectual person जो है वो थे। उन्होंने एक्चुअली एक ऐसा सिस्टम हमें दे दिया था जिसमें हमें अपनी तरफ से कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत थी ही नहीं। वो हमें एक ऐसी मशीन दे गए थे जिसमें वो चाहते ही नहीं थे कि आगे कोई इवोल्यूशन की ज़रूरत पड़े, वो अपने आप में परफेक्ट थी। हमने क्या किया, जहाँ पे हम उस पजल को क्रैक ना कर पाने, कर पाने की वजह से रूल्स पे जो है लगा रहे थे और ग्रामेटिकली इनकरेक्ट शब्द हमारे बन रहे थे, तो उनको हम एक्सेप्शंस, अपवाद मान लेते थे कि चलो ये भी एक अपवाद है, इस पे भी रूल फिट नहीं होता, ये भी एक अपवाद है, इस पे भी रूल फिट नहीं होता, और ऐसे बहुत सारी चीज़ें बन गई थी। इन्होंने बताया इतना ज़्यादा तो करने की ज़रूरत ही नहीं थी, अपने आप में वो चीज़ें क्या है, परफेक्ट थी। थोड़ा समझते हैं कैसे चीज़ें काम करती हैं। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं रूल कॉन्फ्लिक्ट का। यहाँ पर देखिए मंत्र और भिस, ठीक है, इनको अगर जोड़ना है तो मंत्र जो है ये ग्रामर के दरअसल इस वाले रूल पर आता है 73103, भिस जो है ग्रामर के इस रूल पे आता था। मतलब एक सीरियल ऑर्डर आप समझ लीजिए। तो जब दो चीज़ों का आप जोड़ रहे थे तो सीरियल ऑर्डर के अकॉर्डिंगली उनको फिर रूल लगता था। तो वो जो पजल थी पहले उसका मतलब ये माना गया कि जो सीरियल ऑर्डर में पीछे आता है उसको जोड़ देना चाहिए। तो देखिए मंत्रा जो कि सीरियल ऑर्डर है 73103 और भिस जो कि सीरियल ऑर्डर है 719, तो उसमें से 103 बाद में आता है, तो इसीलिए इस रूल को क्या है मानते थे कि इस रूल के अकॉर्डिंग ये जुड़ेगा, तो बनता था मंत्रे भी। अब ये एक रॉन्ग फॉर्म थी, ठीक है। तो अब माना गया कि पणिनी के अकॉर्डिंग चीज़ें कुछ नहीं हो पाती है, तो शायद ये अपवाद है। लेकिन उन्होंने क्या बताया, आपने पजल का मतलब ही गलत निकाला। पजल का मतलब ये नहीं था कि ग्रामर के सीरियल ऑर्डर में जो पीछे आएगा उसको लेना है, बल्कि उसका ये मतलब था एक लेफ्ट होता है एक राइट होता है, जो राइट साइड आएगा एक्चुअली उसको लेना है।
अब यहाँ पे फिर से मंत्र और भिष था, तो यहाँ पे उन्होंने क्या किया, ये एप्लीकेबल होगा to the right hand side part. अब ये राइट हैंड साइड पार्ट को जोड़ा तो निकल के आता है मंत्रे, और ये मंत्रे जो है ये करेक्ट फॉर्म है। तो हमें एक्चुअली यहाँ पे संस्कृत का विद्वान नहीं बनना है, हम सिर्फ ये कोशिश कर रहे हैं समझने की कि एक रूल के चेंज होने से कैसे ग्रामेटिकली इनकरेक्ट वर्ड जो निकल के आ रहा था वो एक सही शब्द बन गया, और ऐसे ना जाने कितने सही शब्द जो हैं अब बन सकते हैं। यहाँ पर ही हमने समझा। इसके अलावा देखिए मैंने आपको क्या बताया, अब बेसिकली ये जो डिस्कवरी है इसके चलते हम ऐसे एल्गोरिदम्स बना सकते हैं पनिनी की ग्रामर के, जो बेसिकली कंप्यूटर्स को ये पूरा का पूरा एक ग्रामर सिखा दो, और ऐसा cambridge university की तरफ से कहा गया है। यहाँ पे एक आप स्क्रीनशॉट देखते हैं जिसमें संस्कृत को एज अ कोडिंग जो है यूज़ किया गया है। तो मशीन जो उन्होंने एक बनाई, लैंग्वेज मशीन जो कि कॉन्सेप्ट मशीन उन्होंने बनाई, दरअसल one of the most intellectually intelligent खोज उसको हिस्ट्री में बोलते हैं, जिसमें सिर्फ, सिर्फ एक शब्द के सहारे आप ना जाने कितने लाखों शब्द बना सकते हैं, वाक्य बना सकते हैं जो व्याकरणिक रूप से सही होंगे, और सबसे बड़ी बात उनकी प्रोनाउंसिएशन फिर किस तरीके से होगी, वो रूल कैसे अप्लाई होगा, ये अब हमें पता चल गया है, तो अब हम चीज़ें ठीक कर सकते हैं। This is all about from my side. मुझे उम्मीद है कि ये एक डिफरेंट सा और ये बेसिकली एक मुश्किल सा लगने वाला टॉपिक हमें समझ में आया होगा, और we should be proud of it कि हमारी जो एंशिएंट एक लिगेसी है, हमारा जो एक लिटरेचर का पूरा विरासत है, हमारी संस्कृति की जो एक पूरी विरासत है, वो कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि देर से ही सही लेकिन धीरे-धीरे विश्व ने उसको पहचानना शुरू कर दिया है। और अब वक्त आ गया है कि हम लोग भी प्राउडली अपनी विरासत को लेकर गर्व से जो है सर ऊंचा कर सके। Thank you so much from my side. बने रहिएगा super coaching IAS by testbook के साथ। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और मैं यहाँ पर विदा लेती हूँ आपसे, बहुत जल्द मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। थैंक यू सो मच, जय हिंद।